हेलो दोस्तों, AIAPGET 2023 का counseling का वेट कर रहे सभी कैंडिडेट्स को मैंने अपने पिछले वीडियो में ही बता दिया था कि अगर आपका इंटर्नशिप अक्टूबर के लास्ट वीक में ख़त्म हो रहा है तो जल्द से जल्द आप अपना इंटर्नशिप कंप्लीशन सर्टिफिकेट कॉलेज के थ्रू बनवा लें। तो उसी की तरह एक फिर से नोटिस जारी किया गया है डबल ए ट्रिपल सी के थ्रू कि अगर आपका इंटर्नशिप कंप्लीट नहीं होता है राउंड वन एंड राउंड टू counselling के समय तो आपको अपने कॉलेज से एक अंडरटेकिंग बनवा के लाना होगा। इस नोटिस में चार पॉइंट बताया गया है। पहले पॉइंट में ये बताया गया है कि अगर आपका इंटर्नशिप कंप्लीट नहीं होता है राउंड वन एंड राउंड टू counselling के समय तो आपको अपने कॉलेज से एक अंडरटेकिंग बनवाना होगा। इसमें ये लिखवाना होगा कि मेरा इंटर्नशिप इकतीस अक्टूबर 2023 तक ख़त्म हो जाएगा और 6 नवंबर 2023 से पहले मैं अपना इंटर्नशिप कंप्लीशन सर्टिफिकेट सबमिट कर दूंगा जिस कॉलेज में एडमिशन हो रहा है। ओके, और नंबर टू में ये बताया गया है कि डिग्री सर्टिफिकेट या फिर प्रोविजनल डिग्री सर्टिफिकेट भी आपको अपने कॉलेज में एडमिशन के समय सबमिट करना है। तो अगर आपका एडमिशन के समय ये नहीं हो पाता है तो आपको ये अंडरटेकिंग अपने कॉलेज से बनवा के लाना होगा कि मैं इस डेट तक अपना डिग्री सर्टिफिकेट सबमिट कर दूंगा। तीसरे पॉइंट में ये बताया गया है कि परमानेंट रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट, तो परमानेंट रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट भी अगर उस टाइम तक नहीं होता है तो आपको अंडरटेकिंग बनवाना होगा, एक प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट बनवाना होगा और रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट आपको एक दिसंबर 2023 तक परमानेंट सबमिट करना होगा। ओके, और फोर्थ पॉइंट में ये बताया जा रहा है कि कॉलेज से सीएलसी या फिर टीसी अगर आपको नहीं मिलता है एडमिशन के समय उससे पहले, तो आपको ये सब का अंडरटेकिंग बनवाना होगा। उसके लिए अंडरटेकिंग का एक फॉर्म नीचे दिया गया है, इसमें इसमें यहाँ पे आप अपना नाम फिल करेंगे और यहाँ पे आप अपना साइन करेंगे और नीचे का पोर्शन ये कॉलेज के थ्रू फिल किया जाएगा और इसी को आप अपना एडमिशन के समय कॉलेज में ले जा सकते हैं।